Hey guys, welcome back to Sonia ki choti si duniya. तो गाइस, आज की video में मैं आपके साथ share karne ja rahi hun हम किस तरह से अपना डेली रूटीन का जो काम होता है उसको आसान बनाकर अपना जो time है वो बचा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. तो इस तरह के हमारे पास चाय के पैन होते हैं। जब हम चाय बनाते हैं तो साइड्स पर ये देखें इस तरह से निशान है जो चाय के पड़ जाते हैं। तो हल्के हल्के से ये इस तरह से डार्क होते जाते हैं जो कि दिखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और जब हम इनको साफ़ करना चाहते हैं तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है। तो अगर कोई देखता है ना तब भी बहुत गंदे लगते हैं। तो इसको हम साफ़ करेंगे इस तरह वाइट कोलगेट लेकर। तो हमें टूथपेस्ट लेनी है, सिर्फ हमें वाइट कोलगेट ही लेनी है, कोई और नहीं लेनी, जेल वाली नहीं लेनी है। तो इस तरह से मैंने अपनी फिंगर से थोड़ी थोड़ी करके लगा ली है और जहाँ जहाँ पर मुझे निशान नज़र आ रहे हैं तो मैं वहाँ पर इसको लगा दूंगी। तो ये देखें इस तरह से हमने लगा देनी है सारे कोलगेट और इसको हम थोड़ी देर के लिए ना 10 मिनट के लिए ऐसे ही लगाकर छोड़ देंगे। तो इसको अब मैंने लगा दिया, अब मैं 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ूंगी। तो ये देखें 10 मिनट बाद आपको नज़र आ रहा है कि ये ड्राई हो चुकी है कोलगेट। तो अब हम इसको clean कर लेते हैं। तो बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है, बहुत ही आसानी से clean हो जाते हैं। तो हमें एक स्टील वूल लेना है। तो अगर आप ब्रश भी यूज़ करेंगे ना तो ये अब ब्रश के साथ भी इजीली साफ़ हो जाएगा, पर हम जो हम किचन में यूज़ करते हैं ना सामान, हम उसी से इसको करेंगे प्रॉपर से। तो बस इसको हमें हल्का हल्का सा करना है रब, तो ये बिल्कुल ही इजीली साफ़ हो जाएगा। जहाँ पर भी कालापन होगा या कुछ भी होगा ना तो ये इजीली साफ़ हो जाएगा। तो ये तो पैन है चाय का। अगर आपके इसी तरह से चाय के जो कप होते हैं वहाँ पर भी निशान हो ना, तो आप उस पर भी इसी तरह से कोलगेट लगाएं और इसी तरह से clean करें। तो अब मैं इसको वॉश करके आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखें बिल्कुल नए जैसा हो चुका है। अगर हम वैसे ही स्टील वूल से साफ़ करें तो वैसे नहीं होता। तो अगर हम थोड़ी सी टूथपेस्ट लगा लें इस तरह, तो ये देखें ऐसे लग रहा है जैसे कि मैं अभी लेकर आई हूँ मार्केट से। तो इस तरह से छोटे छोटे Tips हम फॉलो कर सकते हैं। तो ये देखें आपको नज़र आ रहा है कि ये मेरा है एक शेल्फ कबर्ड किचन की। तो इस तरह से मैसी हो, हो रखी है। मैं कितना भी इसमें सामान रखूं तो मैं जो पीछे का सामान है मैं इजीली मैं निकाल ही नहीं सकती हूँ, आगे के सामान में इतना कुछ रख भी नहीं सकती हूँ। तो इस कबर्ड में ना उथल पुथल हो रखी है। तो इस कबर्ड को मैं किस तरह से organise karne ja rahi hun तो मैं वो आपके साथ share karne ja rahi hun. तो देखते हैं मैं इसको किस तरह से organise करूँगी। तो ये देखें, मैंने एक ऑनलाइन स्टैंड है जो वो मैंने मंगवाया है, जो कि मैं आपको, आपके साथ पहले भी एक वीडियो में share कर चुकी हूँ, जो कि मुझे बहुत ही पसंद आया था और मैंने फिर एक और ऑर्डर किया था सेट। तो बस ये वही मैं ओपन कर रही हूँ। तो इसकी अनबॉक्सिंग मैं आपके सामने ही करने लगी हूँ, मैं आपको दिखाने लगी हूँ कि ये किस तरह से आया है। तो बहुत ही बढ़िया से आया है। तो जो पहले मैंने आपको दिखाया था वो मैंने ऐसे ही दिखा दिया था। तो इसकी अनबॉक्सिंग मैं आपके सामने ही कर रही हूँ कि आपको भी पता चले कि किस तरह से, किस तरह से पैक होकर आता है और किस तरह की क्वालिटी में आता है। तो ये देखें, मैंने दोनों स्टैंड है जो वो निकाल लिए हैं और इन स्टैंड्स के नीचे लगने वाले रबड़ है ना जो वो भी हमें मिले हैं। तो ये देखें, एक एक करके मैं सारे स्टैंड्स के नीचे लगा लूँगी। इसको लगाने से क्या होता है कि हम इसको जहाँ भी रखेंगे ना तो नीचे स्क्रैच नहीं पड़ेंगे। तो ये देखें, मैंने सारे लगा लिए हैं। तो लगाने के बाद मेरे को दो और बच चुके हैं। अगर हमारा कहीं खो भी जाता है ना तो हमारे पास दो ऑलरेडी है तो मैं इसको लगा सकती हूँ। तो ये देखें, स्टैंड को यूज़ करने के बाद मेरा कितना सारा सामान आ गया और मैंने इसके बीच में और भी सामान है जो वो मैंने ऐड कर लिया। पहले मैं कुछ भी ऐड एक्स्ट्रा नहीं कर पा रही थी क्योंकि रखने की कोई जगह ही नहीं थी और मुझे समझ में भी नहीं आ रहा था मैं किस तरह से रखूं। और अभी भी देखो आगे की तरफ कितनी सारी स्पेस है जहां पर मैं और भी सामान अपना रख सकती हूँ। तो इस तरह से मैं अपने कप, गिलास कुछ भी निकालूंगी ना, इजीली निकल सकते हैं। मुझे नज़र भी आ रहा है कि मेरा कौन सा सामान कहाँ पर पड़ा है और कौन सा सामान कहाँ नहीं। और जहाँ पर स्पेस मुझे नज़र आ रही है मैं वहाँ पर और सामान ऐड कर सकती हूँ। इस तरह से organise करके रखो ना तो बहुत ही बढ़िया से हमारी कबर्ड लगती है। तो अगर आप स्टैंड नहीं मंगवा सकते ना तो आपके पास इस तरह के बोर्ड्स हो ना, चौंकी टाइप इस तरह से कुछ हो तो आप वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें, मैंने यहाँ पर ये यूज़ किया है। तो मेरे पास एक छोटी सी चौंकी टाइप थी तो मैंने इसको यूज़ करके तो अपने कंटेनर थे वो रख लिए। तो अब मुझे पीछे के कंटेनर भी नज़र आ रहे हैं और आगे के कंटेनर पड़े भी नज़र आ रहे हैं। इस तरह से organise करके ना बहुत ही बढ़िया से हमारी कबर्ड है जो लगती है। इस तरह से हमारी ना मेहनत भी कम लगती है जब हम इनको clean करते हैं। हम बस एक बार इनको इस तरह से clean करके रख देंगे ना तो एक महीना हमें इनको हाथ लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, नहीं तो हमें डेली साफ करना पड़ता है। तो इस तरह से हमारा जो काम है ना कम हो जाता है और हमारा टाइम भी है जो बच जाता है, और जो हमारा टाइम बच जाता है वहाँ पर हम और भी काम कर सकते हैं। तो गाइस, इस तरह से सबके घर में गैजेट्स होते हैं और उनकी वायर्स भी ऐसे ही फैली रहती है। तो सारा दिन हमारा ना इस वायर को संभालने में ही लग जाता है। तो काफ़ी टाइम तो हमारा इसी में वेस्ट हो जाता है इसके नीचे से क्लीनिंग करने में।
तो हमें क्या करना चाहिए, इस तरह से वायर को टक करने के लिए वायर मिलती है ना, तो हमें ना वो संभाल कर रख लेनी चाहिए। क्योंकि जब हम मोबाइल्स लेते हैं उसके साथ चार्जर होते हैं ना, तो उनके भी टक करने के लिए मिलती है, चार्जर हम यूज़ कर लेते हैं और जो ये वायर होती है ये इसको हम फेंक देते हैं। तो फेंके ना आप, तो आप इसको इसी तरह से संभाल कर रख लें। तो कहीं पर भी कोई भी वायर हो तो आप उसको इस तरह से टक कर लें। इस तरह से टक करने से क्या होगा, एक तो आपकी वायर संभली जाएगी, तो आप कहीं पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको काउंटर टॉप में रखना है आप काउंटर टॉप पर भी इसको इस तरह से रख सकते हैं। तो अगर आपको कबर्ड में रखना है तो कबर्ड में भी रख सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह से वायर ना हो तो आप इस तरह से रबड़ बैंड यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं यूज़ कर रही हूँ। तो रबड़ बैंड को इस तरह से यूज़ करने के बाद आपको जितनी वायर चाहिए ना उतनी वायर आप निकाल लें, बाकी वायर आप इसके अंदर टक कर दें। इस तरह से आपकी किचन है ना बिल्कुल भी मैसी नहीं लगेगी। आप इसको इस तरह से रख देंगे ना आप काउंटर टॉप पर भी, तो देखो साइड्स पे कितना बच जाता है स्पेस। तो ये देखिए मुझे जितनी चाहिए ना वायर मैंने उतनी निकाली है, तो बाकी सारी वायर मैंने टक कर दी है। तो इस तरह से ना बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है, हमारा काफ़ी सारा टाइम ना बच जाता है, हम और काम कर सकते हैं। तो ये देखें, अगर हमने कबर्ड में रखनी है तो हम इस तरह से रख सकते हैं, नहीं तो वायर साइड्स में आएगी तो काफ़ी सारा ना स्पेस भी लेगी। तो इस तरह से वायर को ऊपर करके रख देंगे ना तो वायर ख़राब भी नहीं होगी। नहीं तो क्या होता है ना, वायर धीरे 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 टक लगने लग जाता है तो वो ख़राब हो जाती है। तो अब आते हैं हम बच्चों के रूम में। तो बच्चों के रूम में जब भी आओ तो इस तरह से बुक्स हैं जो फैली रहती हैं। और अब तो गर्मियों का मौसम चल रहा है तो धूल मिट्टी काफ़ी उड़ती है, तो इस तरह से ना क्लीनिंग करना ना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। डेली हमें इस तरह से बुक्स को, एक एक बुक्स को उठाना और फिर नीचे से हमें बेड को क्लीन करना तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है डेली हमें इस तरह से क्लीनिंग करने में। हमारा काफ़ी सारा ना टाइम है ना जो वेस्ट हो जाता है इस तरह से डस्टिंग करने। हमें एक बकेट ले लेनी है और उस बकेट में सब सारी की सारी जो बुक्स है ना वो हम उसमें रख देंगे। और साथ के साथ बच्चों को और भी जो छोटा मोटा सामान होता है ना, अगर खेलने वाला भी हो या कुछ भी हो, तो हम इस बकेट के अंदर रख देंगे ताकि बच्चों को भी ढूंढने में आसानी हो। क्योंकि बच्चे ना इधर उधर जब चीज़ें फेंक देते हैं ना तो उनको खुद को ही नहीं पता होता कि हमने चीज़ कहाँ रखी थी। तो इस तरह से हमारी भी मेहनत कम लगेगी, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें सिर्फ बकेट को उठाना है और अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे, तो हमारा कम से कम टाइम लगेगा हमारा डस्टिंग में। तो बस यही छोटी छोटी सी बातें होती है जिनको हम फॉलो करें ना, हम अपना काफ़ी सारा टाइम है जो बचा सकते हैं। इस तरह से छोटी छोटी बकेट्स को हम अपने पूरे घर में जहाँ पर हमें लगे सामान रखनी है तो हम वहाँ पर रख सकते हैं। तो बस गाइस, इस वीडियो को भी मैं यहीं पर एंड करने लगी हूँ। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं आपसे अगली।